वन्ड स्लेट यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है अधिक अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें आज का क्विज विशय है हर्याना सामान्य ज्यान Q1. हर्याना कौन सा जिला भारता के इतिहास में अपनी तीन महित्वपूर्ण लडाईयों के लिए मशूर है? Option A. पानीपत Option B. जीन्द Option C. कुरुक्षेत्र Option D. अमबाला सही जवाब है Option A. पानीपत Q2. हर्याना राज दिल्ली को सभी तरप से घेरे हुए है केवल Option A. पक्ष्चिम को छोड़कर Option B. उतर को छोड़कर Option C. दक्षिन को छोड़कर Option D. पूर्व को छोड़कर सही जवाब है Option D. पूर्व को छोड़कर Q3. हर्याना सरकार द्वारा अंडस्कोर के समीब स्थित काला अंब काला आम रिक्ष स्थान को युद्ध नामक स्मरक के रूप में विक्सित किया जा रहा है Option A. सोनीपत Option B. पानीपत Option C. अंबाला Option D. करनाल सही जवाब है Option B. पानीपत Question No. 4. एतिहासे काल में हर्याना निम्न में से किस नदी के तड़ पर स्थित है Option A. सरस्वती Option B. यमुना Option C. गंगा Option D. गोदावरी सही जवाब है Option A. सरस्वती Question No. 5. एपरेटस सिटी किसे कहा जाता है Option A. यमुना नगर Option B. पानीपत Option C. रोहतक Option D. गुरुजगराम सही जवाब है Option A. यमुना नगर Question No. 6 हर्याना में अंतराश्री अस्तर का युद्समरक स्थल कहां पर स्थापित किया गया है Option A. गुरुगराम Option B. रोहतक Option C. अंबाला Option D. फरीदबाद सही जवाब है Option C. अंबाला Question No. 7 हर्याना के किस जिले को मिलेनियम सिटी के नाम से जाना जाता है Option A. हिसार Option B. रोहतक Option C. गुरुजगराम Option D. फरीदबाद सही जवाब है Option C. गुरुजगराम Question No. 8 हर्याना का अर्थ क्या है Option A. हर्याली Option B. श्री कृष्ण की जन्म भूमी Option C. भगवान का आंगन Option D. दुद्वदही का खाना सही जवाब है Option A. हर्याली Question No. 9 लेडी हेली हांस्पिटल की स्थापना किसने की? Option A. दीन दयाल Option B. छाजुराम Option C. नेकी राम Option D. कोई नहीं सही जवाब है Option B. छाजुराम Question No. 10 हर्याना में अंडस्कोर जिले में मुख्य रूप से उर्दू बोली जाती है Option A. पंचकुला Option B. करनाल Option C. गुरुग्राम Option D. कुरुक्षेत्र सही जवाब है Option C. गुरुग्राम Question No. 11 हर्याना राजिके कितने गामों में नंदीशाला वगोशाला बनाने का प्रस्ताव तैयार किया गया है Option A. 5,500 Option B. 6,000 Option C. 6,500 Option D. 7,000 सही जवाब है Option C. 6,500 Question No. 12 भारत सरकार हर्याना के कि स्थान पर एम्स टू की स्थापना कर नहीं है Option A. मानेसर Option B. सोहना Option C. बाढ़सा Option D. जसोर खेडी सही जवाब है Option C. बाढ़सा Question No. 13 नार्नोल का प्राचीन नाम क्या था Option A. नंदी ग्राम Option B. नार्नोल Option C. नंगल Option D. कोई नहीं सही जवाब है Option A. नंदी ग्राम Question No. 14 हर्याना भाषा को किस मुख्य बोली का प्रारुप माना जाता है Option A. पंजाबी Option B. कोरवी Option C. उअजू Option D. हिंदी सही जवाब है Option B. कोरवी Question No. 15 Underscore के बनसंतोर वन में एक हाती पुनर्वास एव मनुसंधान के इंद्रस्थापित किया जा रहा है Option A. पानीपत Option B. यमुनानगल Option C. कुरुक्षेत्र Option D. अंबाला सही जवाब है Option C. कुरुक्षेत्र Question No. 16 हर्याना अंडस्कोर के अंतरगत भारत का पांचवा उपन एफिकेशन फ्री राज्य है Option A. स्वच्च भारत मिशन Option B. जन कलियान योजना Option C. ग्रिह कलियान Option D. वन बंधु कलियान योजना सही जवाब है Option A. स्वच्च भारत मिशन Question No. 17 हर्याना में पर्यावरन प्रशिक्षन संस्थान कहां स्थित है Option A. गुरुग्राम Option B. हिसार Option C. रोहतक Option D. अंबाला सही जवाब है Option A. गुरुग्राम Question No. 18 हर्याना पहला C&D बेस्ट प्लांट कहां स्थापित किया जा रहा है Option A. सोनीपर्थ Option B. पानीपर्थ Option C. गुरुग्राम Option D. रोहतक सही जवाब है Option C. गुरुग्राम Question No. 19 हर्याना राजिके किस जिले में अंतराश्ट्री अस्तर प्लांट कहां स्थापित किया जायोगा Option A. रोहतक Option B. फरीदाबाद Option C. गुरुग्राम Option D. पानीपर्थ सही जवाब है Option D. पानीपर्थ Question No. 20 कोर्वी मूलत किस मुख्य बोली का प्रारुप माना जाता है Option A. मतुरा Option B. खडी Option C. अवधी Option D. मैथिली सही जवाब है Option B. खडी विडियो देखने के लिए धन्यवाद यदि आप इस क्विज का अभ्यास करना चाहते हैं तो अब नीचे दिये गए विवरण में लिंक पर अर्वन्ड स्लेट एप्लिकेशन डाउनलोड करें यदि आपके पास हमारे लिए कोई सुझाव है तो कॉमेंट करें अगर आपको विडियो पसंद आया है और इसे अधिक देखना चाहते हैं तो अंगूठे को हिट करें और भविश्य के विडियो के अधिक अपडेट प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें